कि नमस्कार साथ यह आप सभी का एक बार फिरसे स्वागत्य अब्याज अग्री अगेडमी की यूटूब चैनल पर तो आई यह स्टार्ट करते हैं हमारी जो लक्ष सीरीज है एग्री कल्टर के जितने भी कॉम्प्टेटव एक्जाम्स हैं सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट एमसी की सीरीज है आप इसको बहुत वीडियो को एंड़ तक देखना जिसमें हम बहुत अच्छे अच्छे जो कोसंस हैं प्रिवेस एक्जाम्स के अंदर आई कि दोस्तों अगर आप मसी इंट्रेंस की तयारी करने को भी विद्यारती जो देखता है तो आपको मांत ट्रिपल नाइन रुपे के अंदर मसी इंट्रेंस का कॉर्स मिल जाएगा आप चाहे यूपी कैटिट सी यूटी पीजी है आईजी की वी सीटी जिस भी कि आप सब्सक्राइब करते हैं कि यारी कर रहा है उसके लिए 50% डिसकाउंट अभी अविलेबल है कि चलिए स्टार्ट करते हैं पहला प्रिशन आपके सामने बताई क्या है पहला प्रिश्चन एक बार लिंक को शेयर कर दें सभी लोग जिदा कि सभी बच्चे आ जाएंगे मताइक क्या अंसर होगा पहले प्रेश्चन का अंसर बताएं विच स्टेटमेंट इस इंकरेक्ट आवाउट ड्रेप इरिगेशन मताओ कौन सा स्टेटमेंट गलत है आपको बताना है मताइक क्या अंसर होगा विच स्टेटमेंट इस इंकरेक्ट आवाउट ड्रेप इरिगेशन कौन सा कातन जो है गलत है ड्रेप इरिगेशन के बारे में कौन सा कोस्तन गलत है बताएं इरिगेशन एफिसेंसी 90-95 परसेंट होती है डिस्चाज एट एक चाल लीटर पर होती है प्रेसर जो होता है बन पॉंट फाइब सेले की टू पॉंट का केजी पर सेंटीमेटर होता है कि मोस्ट सुटेवल फॉर वाइडली स्पेस क्रोप ऐसी फासले जिनकी भी दूरी थोड़ी अच्छी होती है ब्यापक दूरी वाली फासलों के लिए सबसे उप्यूकता है और पांचवा नम्मर का उप्शन है मोस्ट सुटेवल फॉर क्लोज ली ग्रोइंग क्रोप्स इन तो सही है बाकी कि हां 90 से लेके 95 परसेंट रहना क्या है एरिगेसन एफिसेंश होती है बिल्कुल करेक्ट है डिसाज एक से लिए चाल लीटर पर आवर यह भी सही है प्रेसर बन पॉंट पाइब से लिए टू पॉन फाइजी पर सेंटीमेटर यह भी सही है हां वाइडली स अबती हैं मैंस्ट के बारे में कौन सा कतन गलत है मैंक रोनी यहों के बारे में दो को कतन जो है गलत है कि एक बार सेशन को सभी लोग सेर कर दें कि आपको बताना है विच स्टेट्मेंट इस इंकरेक्ट अबाउड दा मैकरोनी भीट मैकरोनी ग्यहूं के बारे में कौन सा कतन गलत है इस बोटनी का लिए मैकरोनी-ग ग्यहूं कट है रुपषन थो सूजी और समया बनाने है क्या चै कि बैराइटी का नाम जैराज है सोथा यूजट फोर उप्न परपरिरेशन बताओ कौन सा स्टेट्मेंट गलत है कि मताएं आपको बताना है मैं गयोंग के वारे में कौन सा कथन जो है गलत है इस बोट्टी करें टिक्टीकम डियूरम है क्या इस विजो प्राइटी का नाम जैराज है कि इसका बनाने के लिए तो आंसर है फौर्ट नम्मर ये गलत है ना तो हमारा आंसर ये ठीक है क्योंकि जो है यह बनाया जाता है कि से इमर वीट जिसका नाम है ट्रिक टब औचा कर एंदर जाता है तो नहीं यह एक तैसको कुछी बनाते हैं इसकी ऑपर एडिया इंडिया के eed दिरिया के लिशन करते हैं अगला प्रिश्न बताएं मोस्ट डॉमिनेंट मिनरल और अर्थ क्रस्ट बताओ प्रत्वी की जो भूफ परपटी होती अर्थ क्रस्ट उसका सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला मिनरल कौन सा है अगर एक बार सेशन को सेर कर दीजिया एक बार सबी इस्टोरिट्वर्ट सेशन को सेर कर दें और कि कि अधिक है कि अधिक है कि अधिक है क्या अंसर होगा बताई आपको ताने इसमें से कि मौस्ट डॉमिनेंट मिननलों अर्थक्रस्ट अर्थक्रस्ट भू परपटी वर सबसे ज्यादा डॉमिनेंट कौन सा होता है तो दोमिनेंट याद रखना कौन सा होता फैल स्पार यहीं होता लगा 48% डॉमाइट यह तो बहुत कम होते हैं डॉमाइट किसका एक सोर्स है जैसे मेगनीशन का एक इंपोर्टेंट सोर्स है एपटाइट किसका फोसपोरस का है टर्मिलन बोरोन का है फैल स्वार में पर पोटेसियम का होता है ना चलिए तो आंसर हो जाएगा हमारा यहां पर याद रखना डॉमाइट अड़ता लिए सोरी क्या बोलता है फैल्स पार अगला आइसोलेशन डिस्टेंस फोर फाउंडेशन सीट इन राइज ठीक है फाउंडेशन सीट प्रोडक्शन के लिए आदा जो है राइस की आइसोले होती है बताइए चावल के आधर वीच के लिए प्रतक्रण की दूरी कितनी होगी आइसोलेशन डिस्टेंस फोर फाउंडेशन सीट ऑप राइस चावल के आधर वीच के लिए प्रतक्रण की दूरी कितनी होती है अगर राइस में आपको फाउंडेशन सीट बनाना है तो आ चाहे वोसांडेशन की पूछbagai चाहे साथीफाइड की पूचे सब्सक्रें सब्सक्राइब किस त्रों हेता टिर्ट कीषद सब्सक्राइब कि तौं हमेट्योमցसुक्ट सब्सक्राइब के यह रितुती twenties is a राइस में हाईवर्ड सीट के लिए इस्टेंस होती ना 200 मीटर होती ठीक है जो है याद रखना हाइवर्ड सीट प्रडक्शन के लिए की लिए सब्सक्राइब को तूपब लिए थीन मेटर यह होती एक अगला बताएं इंडिया भारत में विट्स चा के लिए कुन सा है CIFT है CIFRI है पता ही सेंट्र इंस्टूट फिज्रीज टेक्नलोजी है सेंट्र इस्टूट इस इंस्टूट है पता ही सी आई एफ़े हैं आप सुब बताने की कौन सा डीम्ड इनवर्सिटी है क्या प्लगा प्लगा फिस्टूटिय के लिए भारत में इन वह से कौन सी इंवर्सिटी है फिस्टू इस एजूकेशन के लिए इन में से कौन सी इकॉन्द इनवर्सिटी के बतां कमेंट सेक्शन में कि क्या अंचरार है सभी का मिलकुल सी आई एफ होगा यह सेंट्रल इंस्टूट फिश्री एजूकेशन यह पिलकुल जो कि बंबाई में है ना यह डीम्डी उन्वेस्टी है जो कि बंबाई के अंदर कर दो है नेंटी शिक्स्टीवन के अंदर इस्ट पलिश होगी है तो यह याद रखना कि अगला बता इन इंडिया फॉस्ट ड्राइफ फारिव रिश्ट शेचन में विच यह पहला सुस्क क्रिशि अनुसंदान स्टेशन के सब्सुरू किया गया है कि बताए कमेंट सेक्शन में क्या आंसर आएगा कि एक बार सेशन को शेर कट दुआ है क्या आंसर है बताएं कि इन इंडिया फर्स्ट ड्राइफ फार्मी रेसर से स्टेशन वाज इस्टाड़ इन विचिए नाइटी फिप्टी फॉर ट्वंटी त्री ट्वंटी सिस्ट थर्टी त्री क्या अंसर आएगा कि बताएं कि उसका करेक्ट आंसर नाइटीन ट्वंटी त्री याद रगना कॉंसा है 1923 विल्कुल सही है ना 1923 तो भारत का पहला ड्राइस्ट्रेसर से स्टेशन 1923 में शुरू किया गया था कि अग्ला बताओ वेवर जो लेटार एंडिया कोडिनेंट इस प्रोजेक्ट वेवर डियर्टेसर्श प्रोजेक्ट सेर्च प्रोजेक्ट और भी प्रिषयर्ट अनौडी लोकेटिड का है मैं बस्ताय नाही है रैलत क्यों अन्देडिया कोडिनेटर रिसर्च प्रोजेक्ट सुन हनी भी रिसर्च एंड पॉलीनेटर लोकेटट ता रहे तो बिलकुल करेक्ट रहन नहीं दिल्ली आख के खाला बताईए इंटेनक नेस्टानल इंटेनंस उर्टीकल्ट Rodriguez कि इन्टेनाशनल इंस्टाउट अनुसंदान संस्तान कहा तूम पर मत यह सब एंपी के प्रिवेस अभी जो एक्जाम हो उन सभी के अंदर आई वी कोस्टन से इसलिए मैं आपको करा रहा हूं अभी मद्द प्रदेश में जो एक्जाम हुए थे न उनके अंदर या यू कोस्टन से एंबी एई आई यर इस लोकेटड बताओ कहांपर है ऐसी आइसी आर एंबी एई आई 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 और इस लोकेटड है है ह्द्रावाद लगनौ नियदिली बैंगलोर कांपर है आइसी एर एनवी ए आईडाये का पर रहा बताई आईसी ए आर एनवी ए आईडाये लोकेटेद है हैदराबाद में लखनौ में दी दिली और पैंगलोर में पर रहे इन वी एई आई-ऑर बताएं रितेस बी आंसर आ रहें लखनौ गंगाराम साहू उर्तिक्चा डी सुशील कुमार डी और बताएं सभी बच्चे आंसर बताएं नसीव डी और सभी बच्चे जो अपना अपना आंसर करें क्या आंसर होगा एन भी ए आई यार बटाएं लिए अविए क्या ना पको उसको फिलपों मताओ स्वर्ड ऑसे को अप अ 느ूशोर्स आप सहने से अंसर आप उडूसन गया शंजा आप सब्सक्राइब और अन्सर अब शहते हैं आंसर कि यह यह चाहां पर वांगलोर में आहे ना रहे बैंगलोर मैं इंसेक्ट रिसॉर्सेंस कब make ml के अंदर है आगो का कि डिय निए एक्जेस्ट ऐजेवरलेलेक्स किडिय उता है डावलेउट्स प्रूस्ट पृप्रिशके बिचंज है कि यह अच्छोंप बनते और उसके बेच बनते हैं प्रफिश्च किसके बीच बनते हैं और किति कि Knуд्ण उसके बीच बनते हैं अब्जात souvent बंद के परिणाम सरूप DNA के डवल हेलेस के रूप में मौझूद होता है सोगर मॉलिकूल फॉस्पेट गूरूप निगलो वस्टोन और नाइट्रोजन बेस डियने जो होता है डवल हेलेक्स है ठीक है डवल हेलेक्स होने का कारण क्या कि हाइड्रोजन बोन अच्छा किस के अंदर बनते हैं तो बहुत सिंपल है हाईड्रोजन-beeस के अंदर यस हैं और टीटै किया होतें यह कि Stay ना इड्रोजन बेस पर होते हैं हम एटी के साथ जी और शी के साथ यूट के बीच में तो हाइड्रोजगं weird bond हुआ है एन टी कोड्होन स्रेक्वर्ण यूप टी नीइट्रोजन बेस एक सिग्वेंश कό होता है ourselves क्या डी एनिप पाया जाता है messenger RNA पोता है राइबो जो मिला रह यह ट्रांसफर आरेनी कहां पर होता है बताएं का मैं का पर होता है अगला है एन एंटी कोड़ोन भचन सब्सक्राइब 오늘도 हैंटीकोडोन तीन नाइट्रोजन वेसादारों का एक क्रम है जो पाए जाते हैं है एन्टीकोडोन कहां पाया जाता है थाड क्या यहां थाफ़ा nessa meaning का हैं यहां प्रजंट ओता है है उन्हों याका हो टार दना अर। लिटकाओंolet सब्सक्राइब करके तो और यहां यहां ट्रांसफर आरेने पर याद रखना है अन्टी कोड़ा होता है कि अगला प्रेस्स माता है को से नमर बारा आप्टर दसेल है जंडर को ता मैटो सेज़ दा इमांट डियने रोटर सेल बिल भी को सिका का समसुत्री वाजन हो जाने के बाद संतती को सिकाओं में डी आनी की मात्रा होती है माई टोसी से सी माई है कितनी सल बनती है दो से कि किby को मताई कितनी होगी ड़ दिहेंने के मातरा तो बरावर होती है पैरेंट सेल में जो है क्रोमोजोम बरावर डियने सारी चीज बरावर होती है ना भाई जो दो सेल्स बनती है यह वाली माईटोसेस के अंदर यह दो सेल बनती कि नहीं यह वाली हां इन दोनों सेल में क्रोमोजोम ने डियने वगेरा सब कुछ बरावर होत आए चलिए बताई आप से पूज़रें कि विच केन ऑफजर दिन दा इंटर्फीज नुबियस अंडर दा लाइट मैक्रोस्कोक लाइट माइक्रोस्कोब स्कें une अध्य टो इंटर्फीज में ना तो कॉमोसोम देखता है क्रोमेट्न होता क्रोमेटिन फाइवर निकलोसम नहीं देखता सेंट्रोसम नहीं देखता हमको ना क्रोमेटिन फाइवर का यह वाला फोर्म हमको देखने को मिलता है यह वाला जो है हमको यह देखने हैट्रोक्रोमेटिन फाइवर होता है ना क्रोमेटिन फाइवर तो क्रोमेटिन फाइवर ज नेंगा कि स्वारी चीजे हमको नजर नहीं आती हमको क्या नजर आता है तो आश्य है कि हमको नजर आता है किलिए चलिएOUL अगले कोशन की तरफ चलते हैं अगला है नुक्लियर एंवलप रियापियर नुक्लियर एंवलप हमको कब दुबारा से देखाई देता है कि हाँ इन एक्टिव एरिया विल्कुल एक वार आप सेशान को सेर गड़ते हैं अगला प्राइब कि अच्छा केंद्रक जर्ली पुन्ह कब दिखाई देती है गर्मेंट शेक्ष्टन बताएं कि तक है यह नुक्लियर एंवलप पर रियुक्लियर एक डिका देटी वताई किंद्रक जिली जो है पुना आपको क्या इमेटाफेज में प्रोफेज में एनफेज टीलोफेज किसमें दखाई देखी दुबारा बताई कि तो आंसर है बिल्कुल कहां देखाई देखी तो आंसर है टीलोफेज में देखो यह पहली बार है ना प्रोफेज के इंड में यहांपर हो जाती है है याद रखना यहांपर क्या होती है यहांपर देखना बंद ख़ती है जो दिखना बंद regression क्या हूता है यहांपर देखना बंद arts tan बसके रिएप और और अगला इंपक्लीट Incomplete Metamorphosis is found in order Incomplete Metamorphosis कि सोडर में आपको देखने को मिलीगी Incomplete Metamorphosis बताएं Is Incomplete Metamorphosis आपको किस स्टेज में देखने को मिलीगी कि माटाइए इन अनिकम्प्लीट मैŃ define जाए जा जाती है लेग्दोपीटे रहा हमोपेडेया रहा और कुलिप्थेला इन्सीद्ध मैटा मोपूटे बताएं कि सब्सक्राइबरा हाई परस्द्थेळा कंव्рист ऑघ्कड лай वह प्रक्राइब किसमें आपको है ना आपको यह बताने कि किसमें इन्कम्प्लीट मेरीटे मृपोस हमको देखने को मिलती है लर अगया रहा हैं तो बिल्कुल हमको हो मोअ सबस्राइब। हो आपना हमिप इद एक हो होता है हुझा होटा है होता है न फूट कर मत कि न हीं इसे के अंदर शेहAlग बगस कि इस में आता न यह आता इस इस एक वाइफ फ् swearhost जैसे भाइफ लाइफ एफ जैसे लाइगा तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा होुम पिदे रहा यह जो नहीं यह जो तीन एक दो और यह तीन इनके अंदर कॉन सी होती है सब्सक्राइब जो इनकुंप्लीट समय तीन स्टेज जो ते एक होता है जिलिए और इस वह तो पारे विज अगला बताएं इन विच मौत पाट्स प्रजेंट होते हैं अग्छ मताएं इन विच इंशेक्ट पिरिंग ऑफ शकाइब। में देखने को मिलेंगे कि सक गप्रिंग नदेखने को मिलते हैं किसक्लास के ओडर में आपको किसक्लास की इंसेक्ट में कि तब कि अच्छा प्रेंग जैसे इंदर आपको यह किसमें आते हैं यह किसमें आएंग यह पिटे रहा में बिलकुल तो अंसर हमारा क्या हो जाएगे हमी पिटे रहा अगला आंसर बता है अगला वाली डिखिंग टायप ओफ लेक्स प्रिजेंटे कोदने वाली टांगा किसमी वहारोग्स प्रवाली जो टांगे मोर से बिलेंगे कोदने वाली टांग हैं किस देखने को मिलती हैं मोल खृकट हा। देखने को मिलीगगyun आपको किसमा को मिलती हैं कि बता ही क्या अंसर होगा 2 syndrome एकित ते together to कुछ बूर्ट के फिंटेसर खूदने वाली उनको फो षील भी कहते हैं आपसे फॉ रोजी घिसान और फोर्लैक्स तहाँ पहर होंगी याद रखना खोधने वाले बाए अगला प्रेसम का इसका मतलब क्या है कि वो न्यूट्रल है लेस्ट टोग जेकर हाइली टोग जेकर ननुब दीजे कि बदाई मुड़ा अप्टर नूँ कि आप से प्रिश्म पूजा रहा है कि है ना हाई एल्डी 50 वैल्यू हाई एल्डी 50 वैल्यू इंडिकर फॉलोईंग अगर किसी इंसेक्टी साइट की एल्डी 50 वैल्यू ज्यादा है इसका मतलब क्या है कि वो न्यूट्रल है लेस्ट टोग जेकर हाइली टोग जेकर और नन अब दीज अगर किसी इंसेक्टी साइट की हाइर एल्डी 50 वैल्यू है कि क्या होगा गजेकर किसी इसे की हाय मतलब जैसे कि ना on पांसर इंध्र सुझ कि ज्तनी ज्ञाद एल्डी फिप्टी वेलिव होती है नहीं कम जहीला होता है थिए लेश्ट अग्जिक होंगा जो इंसेक्टी साइट की जितनी जादा जसे इंसेक्टिसाइड की जितनी ज्यादा एल्डी 50 वैल्यू ज्यादा होगी ठीक है जिस इंसेक्टिसाइड की जितनी ज्यादा एल्डी 50 वैल्यू होगी याद रखना वह उतना ही कम जहरीला होता है तो तीक है ना याद रखना आप एक बात रहने की जहरी लपन है ऐसे लिख लेना कि लडी 50 वैल्यू जो है सीधा-सीधा इनवर्स बैदक्रमा टोक्जिस्टी याद कर लेना आप हमेशा कि लडी 50 वैल्यू अगर जतनी ज्यादा होगी यह तो मतलब यह टोक्जिस्टी उतनी ही काँ को देखो बहुत सिंपल समेज ना से एक एक्सपेरिमेंट करते हैं एक्सपेरिमेंट किने एक सब्सक्राइब है यह सबको तेrim quickly सबकने जहर दिया जहर मैं से 50% जनसंसंग मर जाती है तो 50% जनसंग किiments क्य लाती है ठीक है को भी इंसेक्टिसाइट जो है पेस्टिसाइड उसकी लडी 50 अगर बात सुनों अगर हम इस इंसेक्टिसाइट की देखो 500 mlc सिर्फ है ना इसको कितना कि हमने 500 500 मिली ग्राम दिया 500 duAKE 50% अगर 50 पर्म एकम मात्रहाय हम तो क्याह si7 परसेंट मर रहें, अगर 57 सेट की कि एक इंसेक्टिसाइड माले यह वाला इंसेक्टिसाइड है और यह वाला भी है हम इंसेक्टिसाइड की 500 मिलीग्राम मात्रा से 50 परसंट लोगों को यहां पर चुओं को मार पा रहे हैं और यहां पर बी पार रहे हैं आप खुद देखके बता सकते हैं कि एंसेक्टिसाइड और भी है तो एक ही 500 मिलीग्राम मात्रा ही जो है एमजी 50% यहां पर यहां पर यहां पर पांस यह तो कौन सा ज्यादा जहरीला हुआ यह वाला अगला दूसरे जिसके हमको बहुत ज्यादा क्वांटिटी एपलाई करना पर देट तब जागे मतलब यह कम जहरी रहा होगा तभी तो आपको जाड़ ज्यादा डबाई डालना पड़ रहे हैं कि समझ में आगया समझ में आगया यह वाला कंसेप्ट हम हमेशा याद रहेगा क्लियर हो गया ना चली अगला है यूज ओप लाइट्रेप्स फोर्डा मेनेजमेंट और पैस्टिज्ट अग्जम्पल ओप ठेकैं बता ही क्या होगा यूज ओप दा लाइट कर्कों इस करके पैस्ट को मैनेजमेंट करना तहकीना क्या kullo उर्ण यूज ऑप लाइट ट्रेप जाडर रहन पहसी कने किसका लाइट अभी यूज ओप लाइट ट्रेप ट्रेप ओपर-मेनेजमेंट और पैस्ट इस दा एक्जामपल ओफ की एट नियंतरन के लिए प्रकास हाना लाइट्रेप का उप्यों के बता ही यूज ओप लाइट्रेप for the management क्या आंसर होगा आप से पूझ रहे हैं लाइट रैप का यूज करके अगर हम किसी प्रेश्ट को कंट्रोल करते हैं तो इसका अंसर यह किस में आता है किसमें आएगा किसमेंगा बिलकुल यह एक प्रकार का मेकेनिकल मैथड़ यह आंत्रिक विदी होते हैं किसी मेकेनिकल मैथड़ है अगला बताइए बिश्वन ऑफ फॉलोइंग एलिमेंट्स और इसेंशल फॉर्टो लाइसस वाटर निमले के तमेंसे कौन सा तत्व जल के जल के प्रकास प्रकाशिप के लिए जरूरी गोडिन मैधने चलल मेधने लगन hurry यहित तीन महत जरूरी होते हैं वाटर के चौट आवडिन से कहने एलिमे इदा रख के तूटने के लिए पानी के तूटने के लिए तीनों बहुत जरूरी होते हैं अच्छा प्रश्ण मेरे को आप यह बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है एक प्रश्ण आप मेरे को बताई क्या किया प्यास फर्स्ट और प्यास सेकंड इन दोनों में होता है तूटने में तो अच्छा फर्स्ट में होता है स्वाइब लौत है मैं किसम रूटा अब आपके बताना है कि ये दो रहा हो कि वा'T का फोटो लाइस फिए फ़र्स्ट में होता है सैकंड में कि वाटा का फोटो मिन और को जी पर सब्सक्तिंठ कि तो तक्डशिय गूंधर सब्सक्राइब कि अग्ला प्रूट प्रेशर हम यह कुष 스ोल करते हैं बताए कमेंट सक्षन में कि आंसर होगा कि रूट प्रेसर इस मेजर तब आइंज Когда मूल अतर्मापा जाता है मैं उच्वाण से मेजर करें बताएं रूट प्रेसर को पूछा में पूछा है रूट प्रेशर किसी मेजर करते हैं रोड़ परेशर के से में आप दे मता हैं कि यह फो कि मैंजर लॉक्क को करते हैं कि इसको बहुंत को पोटो मेंटर से ट्राणस्पशेयर बेर्ट ट्राणसपेयरन में तुट Mendel sociology प्रेस्पिरेशन रेट एक्जोनोमीटर से याद रखना ग्रोथ इस्यम अना ओपी ओस्मेटिक प्रेसर मेजर कर सकते हैं चलिए अगले प्रेस्न का अंसर बताई आँ प्रोसेस अकर्शन लीव्स में लोवर टेंपरेचर इस बताओ पत्तियों में होने वाली प्रिक्रियां जिसे उनका तापमान कम होता है ऐसी कौन सी प्रोसेस टेंपरेचर कम हो जाएगा कि एक प्रोसेस अकर्शन लीव्स में लोवर टेंपरेचर बताओ उन्हों से प्रिक्रिया जो है जिससे तापमान कम हो जाएगा इस तो बिल्कुल ट्रांस पार श西न लीव का टेंपरेचर कम हो सकता यह एस को ट्रांसल बीशनी प्रोसेश जी से लीप 까요 sounds माईकोपलाजमा की खोज सबसे पहले किसने की बताएं का माईकोपेलाजमा की को जो है सबसे पहले एमेलोNG फर्स्ट डिस्कवर्ट ब्या ऐमेलों को सरपरतम किसने में लू कोजा见 लूइस स्क्रेट को रोबर्ट जो है दू एटिल वह गता किसने तो युरोट्स में तो युद्ध द्क द्वरा खोजागे इस द्सक्राइब मैं युद्ध सब्क्राइब सूफ्लों ऑस्ट युलऑ युद्स अन्विक्रा유ेब एलो है यह दैसे तो देखो एंदर धाली डिजीज घूजी गई पी पी सिप्टव और से तो टो नोकाड अट रॉप्सम फॉम जाता ऐनी विल्च मौ जाता मैंनी में प्लांट के अनदर पहली डिजीज जो है न डब ये ड्ली असस्ट रेल शन्फलवर को भाए था माइकोप्राज्म चल्मेब्राइन है और हो São certaines लेश्ट को माइकोप्राज्म मॉफ्रम सेल एक सैंट होगी है ना माइकोप्राज्म मैं स्ब्सक्राइब भूल एक सेंट होती है कि सोट बनाए मतलब कॉस्षन कम करेंगा कि आकास हम चाहते हैं कि ज्यादा कोशन तुमको तो एक कि ज्यादा कोशन तुमको तो तुम पहरा है कि बीडियो चोटा बनाएं आप कि ले थे तों ुसक्स तोस्कूष उस्इवभाट अगला है एकस्षिन औप लोप मेंडिर्पेडनेन्ट आस्ट मेंट डवर्ण रॉप इंडिपेंडेनेंट असट्मेंट का अपवाद है सुतंत्र अभुअनियम का अपवाद क्या है कि ूर कि मदाई कि मैं डय एकक्सप्षेंश और लोर इंडिपेंडेंट अस्वेट्मेंट आपको वताना है सुतंत्र-बींयम का अब वाद क्या है six ऑब्दाही सुतंत्र अब्व Religijn का अब वाद क्या है मताई कमेंड सेक्षंन में तौतन्द का अब वाद होगा सुटंत्र अभवनियम का अपबाद किया है लोग इंडिपंडेंट असॉट्मेंट इंडिंट्न्स ञाहिक इस सुटंत्र अभवनियम का अपबाद क्या है इनद्न अपुट्ध है इन तुट्र, नियम नियम का क्या है worldwide Phantom तो बिल्कुल इसका एक्षफब्चन क्या है साथ समय एक्षप्टन यह दो किसके हैं यह तो लॉब प्रवाद है यह लिंकेज मोस्ट इंपोटेंट है न याद रख नहीं है कि चली है तो कंप्लीट हो गए हां तक कि अगर कोई आपका दोस्त की पढ़ाई कर रहा और आप में से कोई स्टूडेंट कर रहा तो आप में से कोस्ट मांत ट्रेपल ना इन में ले सकते हैं अगर आप चती सग्ड़ के वच्चे हैं एक इंपोटेंट टेस सीरीज विए जिसमें 3500 कोशन है पहले से कि आप लेले हैं बहुत अच्चा है तो 25 रुपे तुम चाय नस्ता कर जातों एक दिन में ना कि पंदर रुपे शुट्टा मार जातों दस रुपी की चाय पी जातों ठीक है ना और इसमें 3500 ज्यादा कोशन है मातर 25 रुपे में जो करते हैं उनकी बात बता रहूं सभी नहीं अगर आप 36 के स्टूडेंट अभी विदे को टाइम अभी एक्जाम की डेट तो आई नहीं सरकार बनेगी एक्जाम होगा तो जनवरी से पहले तो कोई एक्जाम होई अभी आपको पास टाइम है तो आप पल सकते हो 50 सब्सक्राइब नहीं कर सकते क्योंकि वह अप्लिकेशन का चार्ज होता है कम से कम आपने हैं नहीं कर सकते क्योंकि अपने अप्लिकेशन किसी और से बनवा तो मैंटीने चार्ज होता हूँ इसलिए वो कम से कम इसलिए अपने को रगले आप एन फ़ेल का कोर्स ले सकते हैं अगर अब यह वह सांदर जोब नफ्ल एन वह नहीं तो आप हंदेट सब्सक्राइब करें और अपना सेलेक्शन सो निस्षित करें तो एसे हम एक एंसी कुई भी है ना सामको डेली पांच बज़े आप लाइब क्लासे सुथी जिसमां 50 एंसी कूव करते हैं यह क्या है टोपिक वाइज यह वाला जो कोर्स है यह टोपिक वाई एंसी की सोल करेंगे कि हां सीजी आरिया कोडिंग है कि टैस सीरीज बिल्कुष सीजी का अर्युक्ट अकोडिंग ना कि आरियो का मेरे को जतना एक्स्पिरियंस है इतना किसी को नहीं हो मंत्र प्रिदेश में आरियो अपने इतने बना दिये अपनी कोचिंग से इतने बच्चे स्लेक्ट हुए आरियो हो पूरी एंपी में कि तो आपको टेस्सरी परफेक्ट बिलेगी अब यह उडान बैज जो है जिसमें यूटूब पर पढ़ते हैं ऐसा ही कोर्स है यह एप्लिकेशन पर चलता है 400 इसकी वैलेडिटी शिक्स वन यह है 499 है इसमें टॉपेक वाई एंशी की सोल करते सभी सब्सक्राइब करते हैं तो और यह वह उडान में पैड कोर्स है अब चीक फिर मिलेंगा ना दो इसकी जो पीडियाफ है आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी एक मोस्ट इंपोटेंट टेलीग्राम चैनल जरूर जोन करने आप ना जिससे तो मैंने आपको क्लास के तुरंटबादी टेलीग्राम पर इसकी कलकी है ना पहली क्लास की फाइल जाएगी तो जाएगी तो क्या करें आप टेलीग्राम चैनल जिससे इस पीडियाप मिल जाएगी उनकार तो यह टेलीग्राम चैनल जोइन कर लेना जरूर अगर आप अप्लिकेशन डाउनलोड कर तो वहां भी बहुत सारे फ्री टेस्ट अब लेवाल है तो आप फ्री टेस्ट देखे दे सकते हैं कई बच्चों के लिए फ्री टेस्ट भी रख रखें कोई कोर्स नहीं है यह फ्री टेस्ट है अप्लिकेशन में कोई आगे अटेम्ट कर सकता है ठीक है तो कल बारा बज़े फिर में लेंगे हम नए कोर्शनों के साथ ठीक है ट्वल पीम आप आईए और अपने दोस्तों को भी लाईए ज्यादा से ज्यादा जिसे कि उनकी तैयार अच्छी हो जाए कल बारा बज़े फिर क्लास है को नए कोर्शन हम डिसकस करेंगे ठीक है ओकी है कि करेंट इडाटा भी पढ़ाएंगे चिंता ना करें आप चली मिलते हैं तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे आने वाली जो वीडियो उनका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा जो भी वीडियो आने वाली जितनी भी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक करें ज्यादा ज्यादा अपने दोस्तों को साथ इसको सेर करें अच्छा कंटेंट मिलेगा बस मेरे यह हैं कहना